आज के इस उद्घाटन समारोह के आदरणीय मुख्य अतिथि राज्य केंद्र सरकार में शिक्षा राज्य मंत्री आदरणीय डॉक्टर सुभाष सरकार जी, संस्कृति एवं पार्लियामेंट्री अफेयर्स के संसदीय कार्य के राज्य मंत्री आदरणीय अर्जुन राम मेघवाल जी, आदरणीय सोनल मानसिंह जी, किरण बेदी जी, जिनकी छत्रछाया में ये सारा कार्यक्रम खड़ा होता है हमेशा ही, गत लगभग 40 वर्षों से इस साधना में लगे हुए ऋषिवर कपिल कपूर जी, आदरणीय अनिल सहस्त्रबुद्धे जी, शिक्षा मंत्रालय को जो भी काम पूर्णता की ओर ले जाना होता है उसके लिए आपकी तरफ देखते हैं, इसलिए Bharatiya Gyan parampara यहाँ पर है, उसका कार्यालय यहाँ पर है। यहाँ उपस्थित सभी आदरणीय मातृशक्ति बंधुवर और आभासी माध्यम से भी जुड़े हुए साथियों, हम सबके लिए बड़ा आनंद का विषय है कि जिस बात को लेकर के यह सनातन गंगा धारा कलकल छलछल बहती हुई ऐसे अनादिकाल से प्रवाहित हो रही है, उस बात की ओर व्यवस्था का ध्यान अब गया है। यह निश्चित रूप से है कि व्यवस्था को ध्यान देने से व्यवस्था का भला होगा। इस सनातन ज्ञान परंपरा और ज्ञान धारा का कोई नुकसान कोई राजसत्ता नहीं कर सके। जब नादिर शाह और औरंगजेब इसको नहीं मिटा सके तो और कौन मिटाएगा। जब bhartiya shikshan mandal ने 2016 में गुरुकुल प्रकल्प का प्रारंभ किया, तब हमारे मन में भी ये अहंकार था और हमारे मन में भी ये भ्रम था कि हम गुरुकुलों की रक्षा करेंगे। और हमने सोचा कि गुरुकुलों की सूची बना लेते, 200-400 होंगे पूरे देश में, सूची बना लेते और सूची बना करके फिर उनको कुछ सचदेवा जी जैसे लोगों को बुला करके सीएसआर का फंड वंड दिलवा देंगे और उसको कुछ हम सहयोग कर देंगे और गुरुकुल खड़े हो जाएंगे और ये ज्ञान परंपरा फिर से पुनर्जीवित हो जाएगी। हम सब लोग ऐसा विचार लेकर के चल पड़े और जब चल पड़े तब ऐसा बढ़िया भारत माता का प्रसाद मिलता है, ऐसे जूते पड़ते हैं और पता चलता है कि हमारा अहंकार कितना खोखला है। 10,000 से अधिक गुरुकुल आज भी इस देश में चल रहे हैं। 4,000 की हम सूची बना चुके हैं, अभी सूची पूरी नहीं हुई है। हम बेंगलोर में एक आचार्य स्वाध्याय शिविर कर रहे थे अपने रामचंद्र भट्ट जी के सानिध्य में। वहां पर बैठ करके हमारे आचार्य ज्ञानेंद्र जी है, काशी के, वो हमारे गुरुकुल प्रकल्प के सह प्रमुख हैं। हम दोनों पीछे बैठे बैठे योजना बना रहे थे, ये धनुर्वेद को पुनर्जीवित करना पड़ेगा कि हमारे गुरुकुलों में वेद और संस्कृत और ये सब तो चल रहा है, किंतु शिल्प, कला और धनुर्वेद इसको पुनर्जीवित करके इसके गुरुकुल खड़े होने चाहिए, क्योंकि धनुर्वेद के बिना वीरता नहीं आएगी और वीरव्रत के बिना राष्ट्र निर्माण नहीं हो सकता। ऐसे करके हमने एक योजना बनाई और फिर सोचा कि धनुर्वेद के सहारा जितना साहित्य है, जितने ग्रंथ है, उसको खोजा जाए और धनुर्वेद के आज आचार्य कहाँ मिलेंगे उसको खोजा जाए। ये बात सितंबर 2018 की है और सितंबर 2018 में हम ये लोग सोच रहे, हम लोग ये सोच रहे थे और बाद में अगला आचार्य स्वाध्याय शिविर कर्णावती में, अहमदाबाद में फरवरी 2019 में हुआ। और जब फरवरी 2019 के उस आचार्य स्वाध्याय शिविर में जब आए ज्ञानेंद्र जी, तब उन्होंने कहा, मुकुल जी, सितंबर में हम सोच रहे थे कि धनुर्वेद का एक अच्छा गुरुकुल खड़ा किया जाए। मैंने काशी में अस्सी घाट से लेकर मणिकर्णिका घाट के बीच में गंगा के किनारे पर धनुर्वेद के आचार्य और ग्रंथों को खोजने के लिए जब प्रयत्न शुरू किया तो केवल उन घाटों के बीच में केवल एक 10-12 किलोमीटर की परिधि के अंदर अंदर 150 धनुर्वेद के गुरुकुल मिले काशी में। ये हमारा अज्ञान है कि हम सोचते हैं कि Bharatiya Gyan parampara की हम सेवा करेंगे। Bharatiya Gyan parampara से जुड़ने से हमारा कल्याण होगा। इसलिए राष्ट्रीय शिक्षा नीति ने <laughs> ये जो ऑनलाइन जुड़े हुए फैकल्टी डेवलपमेंट वाले जो फैकल्टी है, उस फैकल्टी को सौभाग्य दिया है कि वो ज्ञान परंपरा से जुड़ करके खुद का कल्याण करे और वो भी ऐसे सौभाग्यशाली हो जाए जैसे कपिल कपूर जी ने कहा था <laughs> कि जो इस शिक्षा से बचे हुए हैं। कपिल कपूर जी ने कहा था कि जिनको इस शिक्षा का स्पर्श नहीं हुआ वो वास्तविकता में सौभाग्यशाली है। ये बिल्कुल सत्य है। विष का स्पर्श भी कलुषित कर देता है और हमने तो उसमें पीएचडी कर ली ना, मैंने नहीं की भगवान की कृपा से। मुझ पर कृपा रही कि मैंने ग्रेजुएशन के बाद इसको, इस विषय को छोड़ दिया। लेकिन जो जितना पढ़ा है उसको उतना परिश्रम करना पड़ेगा, उतना ऋषित्व लाना पड़ेगा, और ऋषित्व लाना है तो तप करना पड़ेगा। बिना तप के ऋषित्व आता नहीं। इसलिए जब bhartiya shikshan mandal ने रिसर्च फॉर रिसर्जेंस फाउंडेशन की स्थापना की और उसका जब लोगो बनाया, तब उस लोगो के अंदर संस्कृत का कोई वाक्य होना चाहिए, तो संस्कृत का वाक्य हमने डाला। उस समय हम संस्कृत के विद्वानों से चर्चा करते थे कि रिसर्च को क्या कहेंगे, तो शोध, अनुसंधान, अन्वेषण, गवेषणा, अनेक शब्द आए। लेकिन हम गए मेथोडोलॉजी पे, क्योंकि आपने Karma Yoga की बात की और मोदी जी तो मिशन कर्मयोगी कब से चला रहे हैं। मैं सन 2000 से जानता हूँ, गुजरात में जब मुख्यमंत्री थे तब भी उन्होंने मिशन कर्मयोगी किया था और बड़ा असंभव काम किया था कि आईएएस ऑफिसर्स को कर्मयोगी बनाने का प्रयास किया था। मैं तब विवेकानंद केंद्र में था और उनको योग सिखाने जाता था, इसलिए मेरा भी कुछ योगदान उसमें। और अभी भारत सरकार में भी उन्होंने मिशन कर्मयोगी शुरू कर दिया है।
हाँ जी, मुझे जाना है, वहां भी हसमुख अड़िया जी थे, यहाँ भी हसमुख अड़िया जी को उन्होंने वो दायित्व दिया था, जिन्होंने बेंगलोर से, जी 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 नहीं वो करते ही है, करवाते हैं वो तो, मतलब वो प्रकल्प का उसका अंग है। खैर, तो इसलिए हमारे जीवन में वह तप आना है, तो वो तप को हमने जब रिसर्च पर बात की तो हम Karma Yoga की तरफ गए कि प्रोसेस को ठीक किया जाए तो परिणाम ठीक हो जाएगा, प्रक्रिया शुद्ध हो जाए। हमारे यहाँ साधन शुचिता की बात कीजिए, हमारे साधन यदि शुद्ध होंगे तो परिणाम शुद्ध मिलेगा, और साधन यदि अशुद्ध होंगे तो चाहे जितना प्रयत्न कर लो परिणाम शुद्ध नहीं मिल सकता। इसलिए साधन शुचिता महत्वपूर्ण है। इसलिए हमने रिसर्च का भी वह अर्थ लेकर के काम करना प्रारंभ किया। इसलिए हमने उस लोगों में, उस बोध चिन्ह में जो बोध वाक्य डाला, वो बोध वाक्य था तपो मूलम ही साधनम। ये महाभारत की अनुगीता का, अश्वमेध पर्व का अनुगीता का वाक्य है, जिसमें अर्जुन और कृष्ण के बीच में गीता की रिवीजन हो रही है, इसलिए उसको नाम अनुगीता है। इतने वर्षों बाद अर्जुन भूल गए तो कृष्ण को, भगवान को कह रहे थोड़ा याद दिला दो, वो तो बड़ा कुरुक्षेत्र का समय था लड़ाई का, तो भूल गया। तो वो स्मरण, पुनः स्मरण चल रहा है गीता का। उस अनुगीता को समझाते समय भगवान श्री कृष्ण ने ये बात कही है कि सारी नाना विद्या जितनी सारी दुनिया में, औषधादीनी आदि आदि औषधादि आदि जितनी विद्याएं हैं, उन सारे नाना विद्याश्च सर्वशा। और फिर उन्होंने कहा तपसैव प्रसिद्ध्यन्ते, प्रकर्षेण सिद्ध्यन्ते। अच्छी तरह से उसके अंदर सिद्धि तभी प्राप्त होती है, तप से ही होता है। इसलिए तपो मूलम ही साधनम। जीवन में जो कुछ भी पाना है तप के द्वारा पाया जा सकता है। इसलिए रिसर्च का भारतीय शब्द है तप, और ऋषित्व को प्राप्त करने के लिए अंग्रेजी का हुड लगा दिया, लेकिन हुड निकालने से ऋषित्व निकलता है। हिरण्मयेन पात्रेण सत्यस्या अपिहितम मुखम, जो ढक्कन है, जो आवरण है, अपिहितम, उसको तत्वम पूषन अपावृणु, हे पूषन, हे विश्व का पोषण करने वाले, तत्वम अपावृणु, उसको आप निकालो, तब अंदर से सत्य और धर्म का दर्शन होगा। सत्य यानी अल्टीमेट नॉलेज एंड धर्म यानी उसका एप्लीकेशन इन लाइफ। सत्य धर्माय दृष्टये, ये हमारे उपनिषद की प्रार्थना है जो विद्या का वास्तविक अर्थ है। इसलिए नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क जब बनाने के लिए आधुनिक ऋषि कस्तूरी रंगन जी के अंतर्गत वो समिति बनी, तब उनको हमने कहा कि सबसे पहले ये बात ठीक करने की आवश्यकता है, बाहर से अंदर नहीं, अंदर से बाहर ज्ञान की, और दिशा बदलनी पड़ेगी, not from without to within but from within to without. यह जो अंदर से बाहर अभिव्यक्त होने वाला ज्ञान है, जिसको स्वामी विवेकानंद ने कहा कि अंतर्निहित पूर्णता की अभिव्यक्ति ही विद्या है। उन्होंने एजुकेशन की डेफिनेशन की, Manifestation of perfection already within, अंदर से बाहर निकलना, ये नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क में जो मेन एनईपी को सक्सेसफुल यदि कुछ करेगा तो ये परिवर्तन यदि हम कर सके। आज जो भगिनी निवेदिता लिखती है, भगिनी निवेदिता के नोट्स ऑन एजुकेशन है, उनके वॉल्यूम फाइव में है। शंकरी प्रसाद बसु ने बहुत बड़ा हमारे ऊपर उपकार किया कि भगिनी निवेदिता के समग्र साहित्य को एकत्रित करके हमको दिया। उसके वॉल्यूम फाइव में अलग से पुस्तक नहीं है, वॉल्यूम फाइव में नोट्स ऑन एजुकेशन है। उसमें वो वेस्ट और ईस्ट की तुलना करते समय कहती है, they talk about putting information into your brain. वो कहते हैं पश्चिम जानकारियों को, सूचनाओं को अंदर डालने की बात करता है। और ये Faculty Development Programme इसलिए भगिनी निवेदिता को मैं याद कर रहा हूं क्योंकि वो कहती है we talk about, Margaret Noble कह रही है हिंदू बन करके, निवेदिता बन करके, सच्चे अर्थों में निवेदित होकर के, पूरी तरह से समर्पित होकर के वो Bharat के बारे में कह रही है, we say the most important thing is to develop faculty. और यहाँ फैकल्टी यानी शिक्षक की बात नहीं हो रही है, यहाँ फैकल्टी का मतलब है the ability to do things easily. When you become effortless in anything, then you are an expert. And to cultivate your power of faculty, the power of knowledge, power of realizing knowledge. There is no other word which can be associated with knowledge. Knowledge neither can be created, nor can be it be imparted, nor can it be gained. There is only one verb which can be associated with knowledge, is realization. ज्ञान का केवल और केवल साक्षात्कार होता है, और वह साक्षात्कार अनुभूति से होता है, और वह अनुभूति, मैं प्रणाम करना चाहूंगा आपकी साधना को कि आपने उसको स्पर्श किया। जब शरीर के इस टेंजिबल, इस इंद्रिय गम्य साधन से उस अगम्य को अभिव्यक्त करने की साधना जब करनी पड़ती है, that is faculty development. Even your faculty does not remain an impediment in realization of knowledge. आपके चक्षु आपकी दृष्टि की मर्यादा नहीं बनते, उस अमर्याद के दर्शन करने की क्षमता जब दृष्टि में आती है तब वो फैकल्टी डेवलपमेंट है, एंड that is education. आपका श्रवण, आपकी श्रुति शक्ति, आपकी शब्द को ग्रहण करने की क्षमता आपको उस स्पेक्ट्रम, उस फ्रीक्वेंसी से जिसको सोनर फ्रीक्वेंसी कहते हैं, उससे ऊपर का और नीचे का सब सोनिक और वो हम नहीं सुन सकते। उस जो चमगादड़ सुन सकता है हम नहीं सुन सकते, जो कुत्ता सुन सकता है वो हम नहीं सुन सकते। यह जो हमारी श्रवणेन्द्रिय की जो भौतिक शारीरिक ऐन्द्रिक मर्यादा है, उस मर्यादा से परे जाकर के जो परावाणी के अनहद नाद को सुनने की क्षमता विकसित करता है, that is faculty development.
ये भगिनी निवेदिता एजुकेशन की डेफिनेशन दे रही है। इसलिए किरण जी चली गई, आ, नहीं सोनल जी ने कहा था शायद कि गुरुकुल बनने चाहिए और मंत्रियों को आपने प्रार्थना की थी, मंत्रियों के हाथ में नहीं है, क्षमा करना। विद्यालयों को गुरुकुल बनाना गुरुओं के हाथ में। गुरु बनेंगे तो गुरुकुल बनेंगे। इसलिए Faculty Development Programme ये गुरुत्व के निर्माण का कार्यक्रम बनना चाहिए, तब वो Bharatiya Gyan parampara पर आधारित Faculty Development Programme होगा। We have to change the whole perspective of education, whole vision of education in the mind and conduct of the gurus, the acharyas. Teacher शब्द ही गलत है, इसलिए वो शब्द का मैं प्रयोग ही नहीं करता, क्योंकि उपदेश से किसी को ज्ञान नहीं होता और टीचिंग का मतलब उपदेश होता है। संस्कृत में टीचिंग के लिए कोई शब्द नहीं है। शिक्षा शब्द का अर्थ टीचिंग नहीं होता है, शिक्षा शब्द का अर्थ होता है उच्चारण शुद्धि। इसलिए बहुत सुंदर बात कही गई थी कि उस ज्ञान को अभिव्यक्त करने के लिए जो शब्द चाहिए, जो स्वर चाहिए, उस स्वर यंत्र की साधना को हमारे यहाँ शिक्षा कहा गया। इसलिए तैत्तिरीय उपनिषद में शिक्षावल्ली अनुवाक में शिक्षा की परिभाषा ही यह कर रहा है ऋषि कि जब आप जो मन में आपके विचार आ रहे उसका संप्रेषण करने जैसी समर्थ और शुद्ध वाणी की साधना कर लोगे, उसी को संस्कृत कहते हैं, सम्यक कृत्वा। ऐसी वाणी की साधना कर ली कि जो अंदर है वही प्रकट होगा। प्राणाघात और पदाघात से होने वाले उच्चारणों से जब सामने वाले के मन में अर्थोत्पत्ति हो जाए, तब कपिल कपूर जी कश्मीर से कन्याकुमारी तक भाषा बाधा नहीं बनती, ना विवेकानंद के लिए बनती है, ना शंकराचार्य के लिए बनती है, क्योंकि प्राणाघात और पदाघात की साधना से वाणी संप्रेषण करने लगती है, संवाद करने लगती है, उसको शिक्षा कहते हैं। टीचिंग इज नॉट शिक्षा, टीचिंग को उपदेश कहते हैं। टीचिंग के लिए सबसे निकट संस्कृत शब्द उपदेश है, इसलिए टीचिंग इज इम्पॉसिबल। हमने किसी का उपदेश माना क्या, फिर विद्यार्थी अपना कैसे मानेंगे? कहां अपन गलतफहमी में है। Only learning is possible, there is no possibility of teaching. Only learning is possible. Hence the learning is the capacity of the faculties, and that's why the faculties have to be developed. इसलिए Bharatiya Gyan parampara का अर्थ केवल पुरातन ज्ञान को परोसना नहीं है, सनातन जीवन दृष्टि को युगानुकूल देशानुकूल परिभाषा में पुनर्भाषित करते हुए आज लागू करने का नाम Bharatiya Gyan parampara है। केवल पुरातन की चर्चा करेंगे तो परंपरा नहीं हुई। परंपरा is a continuous tense.
परंपरा उसी को कहते हैं जो सतत चलती है, जो निरंतर चलती है, जो बिना बाधा के चलती है, जो अखंड चलती है, जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में अत्यंत सहजता से और दी जाती है, ली जाती है, अनायास वातावरण के संस्कार से अंदर से। किरण जी चली गई, नाम का अर्थ इसलिए बता रहा हूं, अंदर से मुकुलित होती है। <laughs> ये सहज संस्कारों से जो चलती है उसे परंपरा कहते हैं। हाँ, इसीलिए मैंने बोला अपने नाम का अर्थ पता होना चाहिए ना। Sehej parampara से अंदर से चलती है, सहज, उसे परंपरा कहते हैं। So if you are only talking about past tense, you are not talking about परंपरा। आप परंपरा की बात नहीं, आप ट्रेडिशन कस्टम की बात कर रहे होंगे, परंपरा की बात नहीं कर रहे। परंपरा सातत्य का नाम है और सातत्य या शाश्वत sanatana Hindu dharma जीवित आज भी इसलिए है, अनेक वर्षों के इतने आघातों आक्रमणों के बाद भी, राजनैतिक परतंत्रता के बाद भी यह हिंदू धर्म जीवंत इसलिए है क्योंकि यहाँ के घर घर में, गांव-गांव में मैनाबाई ने उस अद्वैत सिद्धांत को अपने जीवन में उतार करके परंपरा से अपने पुत्र को दिया। संस्कृत में गुरु का पर्यायवाची पिता है, शिष्य का पर्यायवाची पुत्र है। ना माता भी, वो पिता मतलब पेरेंटहुड। इसलिए वो अभिभावकत्व हमने ग्रहण किया है क्या एक गुरु के नाते। चाणक्य कहता है चंद्रगुप्त की माता को कि तूने एक संभावना को जन्म दिया है, नौ महीने गर्भ धारण करके तूने संभावना को जन्म दिया है। आचार्य के नाते मैं बारह वर्ष गर्भ धारण करूंगा और उस संभावना को संभव बनाऊंगा। इसलिए गुरु का सर्वोत्तम आदर्श माता है। इसलिए हमारा ज्ञानेश्वर का नाम लिया, ज्ञानेश्वर का कपिल कपूर जी ने नाम लिया, महाराष्ट्र के संत ज्ञानेश्वर का। संत ज्ञानेश्वर को महाराष्ट्र में माउली कहते हैं, मां कहते हैं। हमारे यहां अत्युच्च आदर्श गुरुत्व का मां है। क्यों? क्योंकि गुरु को भी गर्भधारण करना पड़ता है। ऐसे गर्भधारण करने वाले गुरुओं का निर्माण करने के लिए Faculty Development Programme, जब ऋषित्व का नाम धारण करने वाली और राष्ट्रम का विचार करने वाली, जो अपने तेज से अपने आलोक से विराजमान है, उसे राष्ट्र कहते हैं। The glory is from within, the glow is from within, राड़यति। हम मंत्र पुष्पांजलि में बोलते हैं, अंतर्धात परातात समुद्र पर्यंताया एक राड़ती, उसे एक राड़ती धातु से राष्ट्र बना है। उसे एक चेतना, जो, जो चैतन्य की एकात्मता की बात की कपिल कपूर जी ने, वह चैतन्य की एकात्मता जब अपने पूर्ण आलोक के साथ सारे विश्व के सामने अपने आप को प्रकट करती है तो उसे राष्ट्र कहते हैं।
त्र लगने से वो प्रकर्ष से होता है। चर यानी चलना, चर में त्र लग गया चरित्र यानी अच्छे से चलना। राष्ट्र यानी आलोकित होना, एक जुगनू भी अपने प्रकाश से आलोकित होता है, लेकिन जब मनुष्य अपने प्रकाश से आलोकित होता है तो उसे व्यक्ति कहते हैं। वह तप से होता है, ऋषि बनना पड़ेगा। इसलिए मैं राष्ट्रीय शिक्षा नीति के लिए देश भर में जहां भी जाता हूं कहता हूं, ऋषियों ने बनाई है, ऋषियों को लागू करनी है। शिक्षक जब तक ऋषि नहीं बनेगा, राष्ट्रीय शिक्षा नीति उस छियासठ पन्नों में बनी रहेगी। इसलिए मंत्रीवर मुझे क्षमा करे, मैंने कहा मंत्री नहीं कर सकते, मेरा अर्थ ये था ऋषि तो गुरु को बनना पड़ेगा, शिक्षक को बनना पड़ेगा, तब राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू होगी, तब वो राष्ट्रीय होगी और तब Bharat का अर्थ केवल भौगोलिक नहीं रह जाएगा। इसलिए वो bhartiya gyan parampara अंग्रेजी में भी Bhartiya Knowledge systems ही रखी है, not IKS but BKS. वह Bhartiya Knowledge systems ही हो सकती है। क्यों? क्योंकि इंडियन तो सिंधु के पास के भौगोलिक क्षेत्र से आया India, सिंधु को इंडस बोलते से इंडस से India आया, तो वो तो भौगोलिक हुआ। यहां bhartiya gyan parampara का Bharat शब्द भौगोलिक नहीं है, सांस्कृतिक है, मूल्य का है, चारित्रिक है, एक बहुत बड़ी परिक्रमा का, परंपरा का है, जिसके अंदर मंगोलिया भी आता है, जिसके अंदर रशिया भी आता है। अभी हमारा एक दल गया था आईसी, आईसीसीआर की तरफ से, माननीय सुरेश जी सोनी जी गए थे, साइबेरिया के किनारे पर जाकर के भारतीय संस्कृति के पदचाप देख करके आए। जो लोग विदेश में जाते हैं वो लोग देख बताते हैं, यूक्रेन में, तुर्कमेनिस्तान में, कजाकिस्तान में, केवल इधर पूर्व की ओर नहीं, उत्तर में भी Bharat की सीमाएं कहां तक थी हमको पता नहीं, पश्चिम में भी कहां तक थी हमको पता नहीं। इसलिए bhartiya gyan parampara जब हम कह रहे हैं तब हम भौगोलिक Bharat की बात नहीं कर रहे, हम सांस्कृतिक Bharat की बात कर रहे हैं। और यदि सांस्कृतिक बात करनी है तो अंग्रेजी में भी Bhartiya Knowledge systems ही कहना पड़ेगा। Bhartiya gyan parampara का अंग्रेजी अनुवाद भी Bhartiya Knowledge systems ही होगा, इंडियन नॉलेज सिस्टम नहीं होगा। उसके अंदर होने वाले इस Faculty Development Programme में ऋषि तैयार करने का काम हम सब लोग कर सके, उसके लिए हमारे जीवन में तप आए, हम भी तपस्वी बने, अपने जीवन में तपस्या करने के लिए तत्पर हो, इतनी सी प्रार्थना।